एजेस फेटरल लाइफ इंशुरंस साधर करता है फर्गोटन जेम्स ओफ इंडियन क्रिकेट मी द्वारकानाद सब्केरी आज एक अशायका क्रिकेट पट्वीला में घ्यों नाले कि जो अत्यन्त चिकना होता अशे मस्त डोक्यावर केस वगरे आणि एउन जोराच चेंडू टाकाईचा त्या क्रिकेट पट्वीला गम्मत माला सांगतो तो सावराष्ट साथी खेलाईचा एकदा तो बॉंबे विरुद्ध खेला त्यावलेला मुंबाईची टीम मंजे प्रचंड मोठी टीम अधी अत्यांत शक्तिमान फुल अफ स्टार्स वगरे वाडेकर, सर्देशाई, कावसकर सुधीर्नाई कशे मोठ मोठे क्रिकेट पट्व त्या संगात होते आणि सावराष्टर कुणीचिनो त्यावल तो सावराष्टर कड़ूं खेलत होता आणि मुंबाई चे खेलाडूनना तो कोने अजिवात भाहितना पट्व तानि आताद बॉल घेतला मस्त रनब घेतला धावत आला आणि बुलिंटाकाला सुरुवात केटी आणि ती जी गोलंदाजी वती ना ती जंजावती वती किती जंजावती असेल तर मुंबाई चे या बलाडड़ संगाची अवस्त अईदादनी पाच बाच सत्त रशी केली आणि मग मुंबाई चे खेलाडून जे लक्षदेल कि सवराष्टर कड़े कुड़िती रेक चांगला वेगवान गोलंदाले पॉली उंब्रिगर आमचे त्यावलेला मुंबाई संगाचे मैनेजर उते त्यानी या मुलागड़े पाहिला आणि त्याला लक्षदेलले कि हैचा अगड़े कुड मोठो टैलेंट है आणि हा मुलगा भारता साटी खेलू शब्तो पॉन त्याला जर भारता साटी खेलाचा असेलना तद नुस्ता सावराष्ट्र मदे रावन त्याचा भलो वड़ानने आणि मुंबाई चे पन भलो वड़ानने उनों त्यानी दला सागित लगकी तु सावराष्ट्र सुड़ूद मुंबाई ले तुसका मन्जे तु मुंबाई चे रंजी सांगा मरेता खेलशील प्लस मी तुला ससी सरक्या चांगलया कम्पनित जॉब देतो तुला जॉब है मिनेल तुला मुंबाई साटी खेलता हैल आणि तित्थो भारतिया सांगा जाना एक सोप होईल तो मुल्गा एकदा मालास मनाला कि मुंबाई चे लोको कुप हूशा मन्जे समोर्चा संगा कड़े असलेला चांगला गोलन्दा आपले असावा असली तेरा वाटलसेल आणि त्यानि माला आमंत्रंडील और त्या मानसा नी रादर त्या मुला ने ते आमंत्रन स्विकारला अने तो मुंबई ताला अने मग शंभर्चा वर्ती विक्रेट घेनारा तो पहीला वेगवान गोलंदा स्ठारला भारताचा तच नाउं करसन खावड मुंबई तेवन सेटल होना यह उड़ी सोप्पी कोष्ट नौ तिया करन करसन घावरी हाँ खुप मुठा शेकिलेला नौता तेलल तेलले एकज भाषा है दूती अक्तियोती गुजरा दी तेलले हिंदी सुधा नीट यहत नौता इंग्रीश यहत नौता अश्या वड़ैला तेलला मुंबई चे खाऴुनी खुप मध़केलीро ACC मध्य मत्य तेलला किरन आशेर नावाचा क्रिफेट पानो ता किरन आशेर के देशा साथी नैं खेल्लै मुंबई साथी खेल्लै पन यहा किरन आशेर ने खरसन घावरीला अपला अपला धाक्ता भाव मानना बर्याच वेलेला करसं घावरिया किरन अशिरकडे गौंद रहाईचा त्याने तेचे वर समस्कार के लिए ये मुम्मई मदे रहनया सटी गरजी जोगें करसं कसा होता है में तुमाला सांगतो तैनिस सांगित लेला माला एक किस्सा तो जैवलेला एससी ले जोइन जाला तैवलेला एससी मुठी कॉर्पोरेट कंपणी कॉर्पोरेट कंपणी मदे कसा काम कराएचा कसा दाएचा जाला काही माहित ना होता है तेला मस्तपई की रंग त्या सेसी चे मैनेजिंग डायरेक्टर आणि नानी पालिके वाला ते सुधा डायरेक्टर होते ते जोगदान तिथुन चाल्ले होते में त्या डिपांडमेंट मदुन और त्यानी यहां मुलाला पाहिला त्याना यहां कपड़ात लेक्रसं घावलीला वगण प्रचंड आश्यर वाटला काईस ने बोल लेते तो निगून गिलें त्यान अंधत त्यानी किरन आश्यर ला फोन करूंग वर्ति बोलोला तो मुल्गा जो होता ना तो मुल्गा बाहर सा होता गेस्ट मुनों आलेला होत कापल आजने न् Χुल नोकलिकरतो तो क्रिकेट पट्ट उकर आहेका तैलापन्य।र क्रिकेट पट्ट आपनों क्रिकेट पट्ट मुन्टं क्येतलाएका केर ना संत्ला अश्यर बाहर नos रोखर Skillen में ते लेकेर रही होता नमद्मात है की पार्पोर्पऌना अश्यर मे आणि कॉर्परेट और मिसला लागडारे कपड़े त्यानी त्यासाटी है त्यानी कर्सन ला आंखिन एक कोष्टा सांगित ले तुला आत्ता इंग्लिश येतने ठीक है पंड तुला इंग्लिश बोलाएला शिकल पाए चुकलतरी चालेल पंड बे धड़त पणे इंग्लिश बोल्ड पाएगे आणि यहा गोष्टी कर्सन घावरी शिकला तो मुंबई सेटल जाला मुंबई संघाट सेटल जाला भारतिया संघाट सेटल जाला अनि याद एक मस्त चान जिवन जब तो है यार यार वाइज एविवन कीप टॉकिं अबाट दॉचर इतना दरते क्यों है लोग चुचर से पीचर ने बोला मैट्स नी पड़ोगे तो फ्यूचर कैसे बनाऊगे फ्रेंग्स कहते है है हाईट शॉचर मतलब नो फ्यूचर फ्यूचर हाइट क्याता है क्या यार इडिवया फ्यूचर इद बालब तावन अर्ड विल बेल्ग ऐ रहर वाइज बद एडाविया बेल्ग शवड़ी एल्ध विल एद फ्यूचर मत बिगाड़ पन मला आइटस थाइन सो अवड़ तो गृप तो सही रा स्ट्ट र रही सही लगऑ और लागे बड़ीने prepare for it with a range of life insurance plans from AJS federal life insurance performance यवाप्तित रंजी ट्रफित त्याला कई प्रश्नत नौता हम तो A.C.S.L. साथी खेल्डा मुक्तव अर्था तच बुंबई साथी खेल्डा पर्ड तो वेगवान गुलंदाच कसा थाला इस उद्धा एक इंट्रेस्टिंग उष्टे तो मुर्जा राचकोट चा राचकोट मने तो 16 खेल्डा तो जावड़ेल शाड़े साथी खेल्डा तो बैट्स बने डाउकुरा फलंदाज आणि डाउकुरा फिरिकी गुलंदाज होता भरपूर विकेट्स गहेचा एकदुश महिदानावर ते इतर खेल खेल्डाईचे मैच चे आदल्या दुशी फुटबॉल खेल्डे तो वेगवण गुलंदाज पाय दुखावला आणि तो दुसरे दुशी मैच खेलू शाकला त्यावड़ेचे तैचे जे कोच होते नम त्यानी कर्सनला सांगितला कि तु तु अनि त्या मैच मदे साथ विकेट्स काड़ीया त्याला इमाहितना हुते कि आपले आद एक वेगवण गुलंदाज लपलाए हैं पाते हां कोच्नी तेला सांगितला कि स्पिन्बीन माजुल ऐओ तु वेगवण गुलंदाज हो आनि तो वेगवण गुलंदाज जाला जहाता तुन यहाता दन यहाता तुन यहाता तुन यहाता तुन उपवात जाएचा अमनला नेमीज आश्च्चेरवट याध मताऊगा याय सकोप्र 요ाच से बनी लिदीए कि जीडवा ये yum ये अचे गरीप टाउन टाओकता ने वहें डिस्टवा सोफिगार ये येام तो मस्त एक मुठ्थी बैकलिफ्ट प्रिंजे अख्खा स्विंग सोता मैं बैट्टेचे अख़्ी गोल फिराइची फार कमी खानाडूंची में अशी बगीदे ले हनुमान सिंग्ची बैट्टेची गोल फिराइची वी नंतर करसनल वीचारल कि तु नैशनल अन सेट्टेच एकोणीश्चा चाहरत्ता साली वेस्ट इंडीज विरुद्ध थेला आनि इट वस बैप्टिजम भाइवार कांड्य क्लाइव लॉइडची वेस्ट इंडीज तीम थीं तन्चे अज़ी लॉइड़ होता, तन्चे अज़ी ग्रीनीज होता, तन्चे अज़ी र प्रसंद्ना परिस्थितित घावरी खेलना होता। दुसरी एक महत्वची गोश्टे मैंजे भारतिय संगाच आक्रम अचे होता गोलंदा जीजा। ते फिर की गोलंदस होता। प्रसंद्ना होता संगात, बेधी होता, चंद्रेशेकर होता। आने ही मंडड़ी असल्या मुले करसंद्ना घावरी कड़े चेंडू फार कमी वढ़ा होता। मैं ये करसंद्ना सांग्तों माना कि बर्याच वढ़ेला चेंडू असा गवतावर फेकुद माजा कड़े आईचा। मैं विकेटकीपर चेंडू असलिप फिल्डर चेंडू बॉल गेला नंतर डायरेक्ट थ्रो कि थ्रो करून बॉल ची शाइन न खराप करता कदी करसंद्न चेंडू आला साथ। तो गवतावर घासुना जैचा करन लवकर आप लवकर शाइन गेली ता प्रसन्ना बेदी चनरा टाकु शक्तिल यहां हेतू निते केला जाईचा। त्या मैं त्या वाटेला साथ किवा आठ यहां पेक्षा जासता शटका याईचिस नाईचा। त्या मैं जावड़ेला नभीन बाल गेतला त्या विड़ेला। तरीक अरसन्ने आपले त्या पहिला टेस्ट मदे एक विकेट काड़ी पहिला एनिंग मदे। दुसरा एनिंग मदे एक विकेट काड़ी। गौड़न ग्रीनिच चे अत्यांत मुहत्वाची याशिती विकेट होती। पड़ त्या कसोटित तो चमकला एक फलंदाजमा। भारताची परिस्थिती अत्यांत विकेट होती। अनि त्या विड़ेला तो साथ द्यायला आला गुंडप्पा विश्वारातल। अनि यशी संध्याकाल ची वेड़ होती। पैड़ला उन्तो बसलेला होता। त्या विड़ेला ते जी तिकरची जी सिलेक्टरस होते कि अब बोलड़ातली मंडड़ होती। ती करसन ला सांगोत होती। यहवा करसन तु त्याला फक्त स्टैंडे। तु फटके वगरे मारा लदाउन होकोस। तु पकुडून खेल त्याला स्टैंडे। अथा करसन हाँ अटाकिंग बैट्समान। तो गोंधरात पढ़ला काय करावन। ते गेलयान अंतर कैप्टन टाइगर पतवडिन त्याला सांगितला। आइकोन होकों तुझा नैचरल गेम खेल। त्या संध्याकडी तो टिकला। आणि तो दूसरे दुश्ये पुना विश्वनात बोरो बैटिंग लगेला। तो ही आपले काई श्रॉट्स खेलडा। आणि विश्वनात्त समोर्जा बाजुला दाधासर की बैटिंग करते पा। विश्वनात्तनी एकों चलिश्रंस केला। करसंद गावरी ने सब्ताविस केला। पण त्यांची भागीदरी एक्क्याण नव धावांची जाली। आणि त्यां नंतर भारतिय संग जिंकला करन चन्रा बेधी प्रसन्नानी वेस्ट इंडीला खुलूंट अकला। पण यहां एक्क्यांड नव धावांफार महत्वा चाहोते। तशीज गोश्टत्च उथ्या कसोटित जाली। मैच चेद्नाईला होती। पुना अशित्स परिस्थिती। पुना करसंद घावरी 2nd inning मदे अशात्स परिस्थिती। बैटिंग लागेला फक्त समोर। विश्वन अच्याएवजी अंशुमान गायक वाड़ोता। गावरीनी सुध्धा एका बजुनी अपला नईसर्गी खेड़केला। पस ती नाबाद धावा काडला। त्रयात्तर धावाँची भागेजारी केती। ती भागेजारी अत्यन्त महत्वाची ठर्ली। पुना एकदा भारतियसंग जेंकेला। अनि दोन शिन्य हरलेला भारतियसंग वेस्ट इंडीस बरोबर केलियोती। दोन दोन। अनि श्यवट्ची टेस्ट होती मुंपईडा। ती सहाधिवसाची केलियोती। ती टेस्ट भारतियसंग हरला। पन करशन घावरी ने पाई-लाइनिंग मने चार बड़ी घेतले होती। एकंदर जर विचार केला परिस्थितिचा। तर करशन घावरीचा हाँ परफॉमंस उत्तम हता। दोन मैचिस तेनी जुंकुद्धिले होतीया। जहवा जहवाँ त्याला संधी ब्लाली, त यह उनी विकेट्स काड़ लेए उता। पन त्यान अंतर एक वर्षबर तो भारतियसंगात टिकला हिप्धिए, पन त्यापुडे सहात्तर सत्यात्तर नंतर मतरा, 21 परियंतर तो भारतियसंगात होता। तो दोन वर्ककप पर खेलडा है, 25 अग एकोनिशे एकोनिशे साली हैं. तो वर्ककप मेरे भारता दास मोठा परफॉर्मेंस नहुता, तर तया चाहा कोटा दाशना है. पंद तया चीजी करियर होती, तया करियर चीजी स्टाटिस्टिक्स अच्चा पीडी लगए खुब मोठा वातना पाए. तया स्टाटिस्टिक्स अशा होता, तो एकोनिशे टेस्ट में चीजी सखलडा, तयाने 913 धावा के लिए, तया चीजी सरासरी होती 21.23. पंद तया वले ले एक गोश्ट लक्षा थेवाला पाईजे, कि तो खाली साथवया कि वा आठवया करमांका और बैटिंग लाइचाना. तया तेनी दोंदा अरधा शत्क ठोकली और एक अरधा शत्क अशाही दावा अजे टेस्टीम ला ठोकला होता, तया जगे होता अवले 917 चेंडुमने तया आरधा शत्क ठोकला होता, तया जोला बाउंडर आःवा जी सेचा में गोलंदाजी सा विचार केला, ततेनी 109 वि सब्सक्राइब करें तो परन्त सुनिल गावसकर क्याक्तन जाला तो परन्त फिरिकी गोलंदाजान अनलो परन्त फिरिकी गोलंदाजा जाही रभास नीड़ क्याक्त पाकिस्तान जाही रभास नीड़ केड़ा तो परन्त फिरिकी गोलंदाज उतारालन लागा सुनिल गावसकर नेक नवीन संग तयार केला आणि सुनिल गावसकर चा कॉन्फिडन्स हा वेगवन गुलंदादान मले होता आणि मनुन गावरी ला हा स्कोप मेला उपफार महत्वाची गोष्टे दूसरी गोष्टाशी जली कि त्यावला समोर कपिल देवा आणि आणि त्या मुले नवीन चेंडू सुद्धा महत्वाता ठरला कर्सन गावरी आणि कपिल देवाने मिलूंद एक्षे त्रेंशी बड़ी गेतले ले देककत रव मैं आसा ने मी मन्तात कि आणि फास्ट बोलर्स हंटिन पैर्स एक्षे लिए पंचुष्ट कसोर्टी मदे एकदा ही समोर्चा संगाने शंभर दावांची ओपनिंग पाटनर्शिप केले दिला है कर्सन गावरी लक्षात रातो ने दोन गोष्टिन साथी एकदा इंगलन विरुद्ध तेनी मुंबाई ला दिलेला एक पर्फोर्मेंस बिशन बेदी ते वलेला कैप्टन होता आणि बिशन बेदीला आत्मने पैविलेन मने दायल लागिला तेला थोड़ा मसाच पाई जोता तेनी जाता ना सुनिल गावसकरला सांगीतला कितु अता कैप्टन चिपकर विकेट बिंगरी फिरत होती है बिंगरी पंड स्पिनर्स काई करू शकत नोते है सुनिन गावसकारदी बौल उचलला आणी घावरी चाहता दिलला आurartech हैं ज़नला कृसा के तुष्पिंटाक। गावरी वेगात स्पिंटाक हैं में तो बौल विङेट वार मारा है चाहता है आणी ती खेलपट्टी असी होती कि तीरह वार क्रैक्स होते विकेट वार मारले नंत चेंडू फिराल लागला, इंगलीश फलंदास सुध्धा कडी घावरी ला खेलेडेड नावते हैं, और बॉल्फ फिराल लागले नंत ते घावरी समर कोल बढ़ले, बेदी तो पर आज गेला होता, मसाज तेबल वर बसला होता, मसाज गेत होता, और बाहर याला निखाला, तो ताले एक विचित्र दुष्य दिसला, तेला सा दुष्य दिसली कि भारतिया संग और इंगलंड चे फलंदास आ देता हैं, तेला कड़िना कि नेमका काया जल मुण तेनी ठिकर चा अपले रिजर प्लेयर ला विचारला, कि यहां आत काया तेत का आणी लेफ्टांस पीन थी बात केला, विच्षन वेधी आबाकला, तेनी कर्सन गावरी ला काय सागित थेला, तेनी कर्सन गावरीटा सागितला, अरे बाबा तु श्पीन टाकल जाओनो को, नेट मरे सुध्धा टाकूनो को, कर्सन मनाला, पाजी मैंने पाँच विकेट लिया है इंग्लों कॉल्डाउं किया मग वेधी जला मढाला तुझा लेफ्टांस्पिंट आकाल लागलास तो मी काई गराईशा आणि जाजा विड़ेला तेनी लेफ्टांस्पिंट आकले ना त्यात्या विकर्ष्पिंट पलेला आणिखे नेगदास अगडलो होता कि स्ट तो वेगवान गोलंदाजिस करता है अन्किने कर्षन गवरी चारावार असलेले खुप मोठी गोष्ट मंजे एकोनी शे एक्क्याइशी साली तैनी हिटलेली ग्रेग चैपेल चीडिकेट अथा कर्षन हाँ वेगवान गोलंदाद मुणून त्या काला मने गाज अतुता है एकोनी शे एकोनी शे शे शाली जो भारतियसंग इंग्लाण लागेला तैनी दोन जडानची डोकी फूडली तेवा तैन्चा से लक्षताले कि यह कुटला मानुस गेहो ना लेला है आनि त्याचा बौंसर गोई गेला दोंदा त्या बरोबर इंग्लिश कॉमेंटेटर इं पुड़े लेस्टर लाइची मैच होती त्यावलेला बीबीसी चे कैनारे सग्डिकुण लागेला कि तैचे एक्षन बुरूबर आहे कि तैन्चा अग्नी परिक्षेतों सही सलामात बाहर पड़ला एकोनी शे एक्क्यांशी जाली भारतियसंग उस्ट्रेलियाला गेला होत पहिली टेस्ट भारता नी गमो नी एडलेट्री टेस्ट भारता नी वात्सव नी तिसरा टेस्ट मले ऑस्ट्रेलियाला दुसरा डावाज जिंकने साथी ताधरन पावने दोंशेव अगरे धावा पाई जोजा त्या बिक्षाई करने और नवीन चेंडू हा गावरी चाहत खालंडाज तेला सुनिल गावासकने सांगीत लगी ग्रेक चैपल ला पहिला बॉल बाउन्सर टाख करन शुरुवाथ ला जर बाउन्सर आलाना तर तो बिजक्त तो एगदादा सेट जाला सर्मा तो आउटोन कट्यने गावरी नी तेला पहिला बाउन्सर टाखनाजा प् ग्रेक चैपल बाद जहले नंतर अस्ट्रेलियन संगाचा धिर खचला। दुसरे दिवशी ऑस्ट्रेलियन उना मैटिंग करना और तैजिशी तो धिवस संपला। पंड दुसरे दिवशी दोन विकेट्स काडून सुध्धा करसं घावरी चाहतात बाल आला नहीं। सुनिल गावस करने बाल थेट कपिल देव चाहता दिला। कपिल देव इंजोर्ड हुता। कपिल देवनी इंजेक्षन जहतलों पेनकील इंजेक्षन आनि तो बोलून टाकाला। दुसरे बादुन तेनी ओवर दिली ब्लोशीला दिली आनि दोखानी मिलन आस्ट्रेला ला नवच्या आत खोलून टाकला। अनि टेस्ट मैजिए। करसं घावरी चाहता हुता कि सुनिल गावस केला दे योग्य हुता। कारण जींकण महत्वाच हुता। माला विकेट्स मेल्ड़ों कि या माला गोलंदाजी मेल्ड़ा नाई। अनि जर कपील फिट असेल त्याचा हाता चेंडू देना हेच योग्य हुता। त्यानंदर भारतियासंग निजुरेंड़ा गेला। अनि करण घवर्यापली शेवट्ची मैच थिथे खेला। त्यानंदर तो पुना इंटरनेशनल क्रिकेट खेला नाई। काहिकाल तो मुंबई साथी खेलत रायला। निवरुत्त जाला नाई। हळु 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 पेडाउट जाला। नंतर त्यानि काहिक कोचिंग असाइन्मेंट्स गेतले। ताला सवराष्ट चोचिंग चला मिलाला। त्यानि नाईशनल क्रिकेट अड़े में देजाउन कोचिंग केला। यात एक मस्त जिवरुत्ती च जिवन तो जात्तो है। मने एक गोश्ट सांगें। कि अनेक क्रिकेट पटो नामी भैटलाया। पन कर्चन सारखा मनाने उदार क्रिकेट पटो ये फार कमी पाहिले। पहिला क्रिकेट पटो यानि व्रेगवान गोलंदाजी मदे भारता साथी शंबर विकेट सुगेतले आम। एक सांगला वोल्राउंडर अनि एक सांगला मीत्रा। झालो तो एक मेरा वोलangen खामी एक सारखा ओर को लिए करें सारखाग के यदिए भारता सास्थाटад मैं एक सांगला वोल भी येतले ढाला वोलमाने तो जो ब nuevasपकान, हैं त।